जीके की क्लास आपकी नौ बजे हो चुकी है और अब साढ़े नौ बजे साइंस की क्लास हो गई। चलिए स्टार्ट करते हैं।
अब साइंस के क्वेश्चन कवर करेंगे, जिसके अंदर आपका पार्ट रहता है फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। बायोलॉजी में मैं बायोलॉजी के अंदर दोनों होते हैं, बॉटनी और जूलॉजी, और कुछ टॉपिक्स जो हैं वो इन्वायरमेंट के भी रहते हैं, तो सारे अभी यहाँ कवर करने वाले हम। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित गैसों पर विचार कीजिए, जिसमें गैसें हैं चार आपके पास, argon, oxygen, nitrogen, carbon dioxide. इन वायुमंडलीय गैसों का उनके आयतन के प्रतिशत के अवरोही क्रम से सही अनुक्रम क्या है? अवरोही यानी कि पहले हम देखेंगे कि वायुमंडल में सबसे ज़्यादा गैस कौन सी है, फिर उससे कम, फिर उससे कम और लास्ट में सबसे कम गैस को हम देखेंगे उनके आयतन के प्रतिशत के आधार पर, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं तो, तो पहले नंबर पे हमारे पास है नाइट्रोजन, ठीक है। तो नाइट्रोजन का नंबर कितना है यहाँ पे? तीन, तीन है ना नंबर ये नाइट्रोजन का, तो तीन नंबर सबसे पहले आना चाहिए। तो ये ऑप्शन तो ख़त्म हो गए, दो ऑप्शन ये ख़त्म हो गए, तीन नंबर सबसे पहले अब इन दो ऑप्शन में, अब इन दोनों में से हमको ट्राई करना है कौन सा होगा। अब नाइट्रोजन के बाद में सबसे ज़्यादा जो गैस पाई जाती है वो है आपकी ऑक्सीजन, ठीक है। कौन सी गैस? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन कितने नंबर पे है? दो पे। तो तीन के बाद में क्या आना चाहिए? दो। तो इन दोनों ही ऑप्शन में तीन के बाद दो आ रहा है, तो अभी भी कोई कंक्लूज़न नहीं निकला। नेक्स्ट देखते हैं, तो फिर जो गैस आती है वो होती है ऑर्गन। क्या होती है? ऑर्गन। ऑर्गन कितने पे है? एक पे। तो यहाँ पे अब आना चाहिए एक, ठीक है। तो एक किस में आ रहा है? फोर्थ वाले में आ रहा है, तो फोर्थ राइट आंसर होगा, ये क्रॉस हो जाएगा आपका। और लास्ट में कार्बन डाइऑक्साइड बहुत कम मात्रा में होती है, तो ये फोर्थ ऑप्शन जो है आपका सही होगा, थ्री टू वन फोर, यानी सबसे ज़्यादा जो है ऑप्शंस के आधार पर नाइट्रोजन गैस होती है वायुमंडल में, उसके बाद ऑक्सीजन, फिर ऑर्गन और लास्ट में कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि आपकी सी ओ टू। आंसर लगाते हैं तो डी आंसर आपका लगता है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अम्लीय विलयन के पीएच का मान होता है, आपको ये पता होना चाहिए साथियों कि जो पीएच स्केल होती है उस पर मान कैसे डिसाइड करते हैं और अम्ल क्या होता है। तो देखो, माना ये क्या है आपकी कोई पीएच स्केल है, ठीक है। इस पे जो बीच में पॉइंट होता है वो होता है पूरा पूरा सात मान पीएच का। यहाँ पे सात पे कोई भी पदार्थ हो वो होता है उदासीन। क्या बोलते हैं उसको? उदासीन। उदासीन का अर्थ रूठा हुआ नहीं है, उदासीन का अर्थ जो न्यूट्रल होता है, ठीक है, न्यूट्रल। तो वो होता है सात पे। अगर इसका हम उदाहरण देखना चाहें तो वो आपका शुद्ध जल हो सकता है। शुद्ध जल का जो पीएच मान है वो सात होता है और ये उदासीन होता है, न्यूट्रल, ना तो अम्लीय ना क्षारीय। अब ये अम्ल और क्षार जो मैंने नाम लिए ये क्या होते हैं, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि सात से कम जिन पदार्थों का पीएच मान होता है उनको हम अम्लीय कहते हैं या अम्ल, जिसको इंग्लिश में एसिड कहा जाता है, ठीक है। और जिनका पीएच सात से अधिक होता है उसको हम बेस कहते हैं, बेस इंग्लिश में बोलते हैं और हिंदी में इसको हम क्षार बोलते हैं, ठीक है, क्षार।
तो सात से कम वाला अम्लीय होता है और सात से अधिक वाला जो पदार्थ होता है पीएच मान वाला, वो क्षारीय होता है। तो एसिड और बेस, समझ गए आप? कई बार इनसे क्वेश्चन बनता है एग्जाम में। तो यहाँ पे आपसे प्रश्न किया गया है कि अम्लीय विलयन का जो पीएच मान होता है वो अभी मैंने बताया कि सात से कम होता है, ठीक है। अगर क्षार का पूछता तो आप बताते सात से अधिक, शुद्ध जल का पूछता तो आप बताते पूरा पूरा सात होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जब आवृतबीजी में निषेचन त्रिक संलयन होता हो तो अन्य वर्ग के पौधों में किस प्रकार का संलयन होगा? देखिए, जो अन्य पदार्थ के पौधे होंगे उनमें द्विसंलयन होगा। अब ये जो टॉपिक है थोड़ा हार्ड रहता है बायोलॉजी का, तो इसमें आपकी जो टॉपिक वाइज क्लासेस होंगी उसमें आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे। तो एक बार आपका आंसर लगा लें द्विसंलयन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लीची का खाने योग्य भाग कौन सा है? लीची सभी को पसंद होती है, बचपन में तो बहुत ही खाते थे। तो यहाँ पे जो लीची का खाने योग्य भाग होता है उसका भी कोई नाम होता है। उस समय हमें पता नहीं होता था कि इसका भी कोई नाम होता है क्या, लेकिन अब एग्ज़ाम में आपके आता है कि लीची का जो खाने वाला हिस्सा होता है उसका नाम क्या है, तो उसका नाम एरिल होता है। पहले जो है ये चीन में अधिकांशतः यूज़ खाई जाती थी या बहुत पसंद करते थे इसको, लेकिन अब भारत में भी काफ़ी पसंद किया जाता है लीची को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफिल और सूर्य का प्रकाश। तो ये सभी आवश्यक है प्रकाश संश्लेषण के लिए। प्रकाश संश्लेषण का अर्थ क्या होता है, इसको जिसको इंग्लिश में हम फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। देखो, भोजन जो है वो अपना, पौधे जो हैं वो अपना भोजन बनाते हैं, स्वयं बनाते हैं पौधे। किसकी उपस्थिति में? प्रकाश की उपस्थिति में। क्लोरोफिल और कार्बन डाइऑक्साइड जल के साथ, जल से पोषण लेते हैं और सूर्य से पोषण लेते हैं। इस तरह वो अपना भोजन बनाते हैं। तो पौधों के भोजन बनाने की जो प्रक्रिया होती है उसी को प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस बोला जाता है, ठीक है। और हाँ, एक क्वेश्चन आता है, देखो बचपन में क्या होता है, कई बार हम गलत चीज़ें सीख जाते हैं। अब हमें क्या सिखाया गया था कि पौधे जो हैं वो हमेशा ही ऑक्सीजन ग्रहण करते, ऑक्सीजन छोड़ते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं। लेकिन ये गलत है, हमेशा ही वो कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, हमेशा कहना गलत होता है, क्योंकि पौधे जो हैं, ये चीज़ें हमें बड़े होने के बाद में अब जाके समझ आई, साल पहले ही, बाकी बचपन में हमें ये बताया गया था। लेकिन जो अब शिक्षा का थोड़ा स्तर है वो स्तर सुधरता जा रहा है थोड़ा, हम कह सकते हैं। तो अब जो है थोड़ा गहन अध्ययन करके टीचर जो है वो पढ़ाता है।
तो ये है कि जो पौधे होते हैं वो जब अपना भोजन का निर्माण करते हैं, जब वो अपना भोजन बनाते हैं, मतलब जिस समय प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, केवल उसी समय जो है पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस ग्रहण करते हैं। बाकी अगर ये पूछा जाए आपको नॉर्मल सीधा क्वेश्चन आए कि पौधे कौन सी गैस ग्रहण करते हैं, तो उसका जवाब जो है ऑक्सीजन ही होगा। और नॉर्मली पूछा जाए क्वेश्चन कि पौधे कौन सी गैस छोड़ते हैं, तो उसका जवाब कार्बन डाइऑक्साइड ही होगा। और अगर क्वेश्चन ऐसे आए कि पौधे जब अपना भोजन बनाते हैं तब कौन सी गैस ग्रहण करते हैं, तब आपका जवाब होगा कार्बन डाइऑक्साइड। या इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछा जा सकता है कि पौधे प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस ग्रहण करते हैं, तब आपका जवाब होगा कार्बन डाइऑक्साइड। और अगर क्वेश्चन ऐसे आए कि प्रकाश संश्लेषण या भोजन बनाते वक्त पौधे कौन सी गैस छोड़ते हैं, तो आपका आंसर होगा वहाँ पे ऑक्सीजन। ठीक है, समझ पा रहे हैं हम? वेरी गुड। कुछ नहीं समझ में आए तो हम दोबारा भी इसको डिस्कस कर सकते हैं कभी। चलिए, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है, तो ये उपरोक्त सभी आवश्यक हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्लोरोफिल प्रकाश में कौन से रंग को ग्रहण करता है? तो क्लोरोफिल जो है वो सभी रंग को, बैंगनी, नीला, लाल, इन सभी रंगों को है जो ग्रहण कर लेता है, अवशोषित कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रोग के कारण पत्तियां चितकबरापन, पत्तियों में चितकबरापन तथा बोनापन के लक्षण प्रदर्शित होते हैं? पत्तियों में चितकबरापन का अर्थ आप समझ सकते हो कि धब्बे धब्बे बन जाते हैं। बौनापन आपको पता ही है, छोटे होते हैं। तो कौन सा रंग हो, कौन सा रोग होता है? तो ये जो रोग होता है वो पोटैटो मोजेक नामक रोग होता है, जिसके कारण ऐसा होता है। पोटैटो मोजेक, पोटैटो आलू से याद रख लेना, आलू छोटा सा ही होता है, ठीक है, तो आलू से याद रख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, किस रोग के कारण पत्तियां सिकुड़ जाती हैं तथा छोटी हो जाती हैं और पत्तियों का क्लोरोफिल नष्ट हो जाता है? पत्तियों का क्लोरोफिल नष्ट हो जाता है। देखो, आपको ध्यान हो तो अगर कोई तंबाकू गुटखा खाते हैं तो उनको क्या कहते हैं कि चेहरे की रंगत चली जाएगी। चेहरे की क्या चली जाएगी? रंगत चली जाएगी, तंबाकू गुटखा मत खाइए, कैंसर हो जाएगा, इस तरह से कहते हैं। जो फेफड़े हैं वो सिकुड़ जाएंगे, हृदय सिकुड़ जाएगा, इस तरह से कहते हैं ना, हम उनको सुझाव देते हैं, ठीक है। तो वहाँ से उसको याद रख सकते हो, मैंने याद रखने के लिए बताया है। तो इसका उत्तर होता है तंबाकू का मोजेक रोग, तंबाकू का मोजेक रोग। तो तंबाकू खाने से, गुटखा खाने से आप इसको याद रख सकते हो कि हृदय सिकुड़ जाता है। तो यहाँ याद रख सकते हो कि पौधे में भी पत्तियाँ सिकुड़ जाती हैं। पत्तियों के अंदर क्या होता है, चमक जो ग्रीन कलर का कारण होता है वो होता है क्लोरोफिल, क्लोरोफिल खत्म हो जाता है। ऐसे ही तंबाकू खाने से जो है चेहरे की रंगत और रौनक खत्म हो जाती है। तो इसको हम ऐसे रिलेट करके याद रख सकते हैं, तंबाकू का मोजेक रोग।
ठीक है, ये तंबाकू का मोजेक रोग याद कर लेंगे। हाँ, एक क्वेश्चन ऐसे बनता है कि जो तंबाकू का मोजेक रोग होता है वो कौन से वायरस के कारण होता है। अगर जो पेपर का लेवल है वो थोड़ा हार्ड रखना चाहे एग्जामिनर तो ये क्वेश्चन दे सकता है। तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ टोबैको मोजेक, क्या नाम, टोबैको मोजेक वायरस के कारण होता है। टोबैको, आगे मोजेक है यहाँ पे, टोबैको मोजेक वायरस, ये मोजेक यहाँ से ये वाला उठा लेना या ये वाला भी ले सकते हो, ठीक है, मैं लिख देती हूँ फिर भी मोजेक। टोबैको मोजेक वायरस के कारण जो है आपका तंबाकू का मोजेक रोग होता है। तो ए ऑप्शन दोस्तों आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। हम्म, कोशिका में पाया जाने वाला अनुवांशिक पदार्थ है, आनुवांशिक पदार्थ। तो कोशिका में पाया जाने वाला जो आनुवांशिक पदार्थ होता है वो आप, होता है आपका डीएनए। कई बार मूवीज़ वगैरह में देखते हैं, बचपन में याद आ रहा है कोई मूवी देखी थी जिसमें दो औरतें थी, वो एक बच्चे के लिए लड़ रही थी, और क्या था कि फिर जो डॉक्टर्स होते हैं वो सलाह देते हैं कि अब जो है इनका डीएनए टेस्ट करवाया जाए, ठीक है, डीएनए टेस्ट करवाया जाए जिससे पता लग जाए कि किस का बच्चा है ये, ठीक है। तो डीएनए क्या होता है, डीएनए का आनुवांशिक पदार्थ होता है जो कि माता पिता से उनके संतान में आता है, ठीक है। आपके और आपके माता पिता का जो डीएनए है वो सेम होगा, ठीक है, उनके लक्षण मिलेंगे तो इससे पता चल जाता है। तो डीएनए आनुवांशिक पदार्थ है जो कोशिका में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। पादप हार्मोन जिब्रेलिन्स की खोज किसने की थी? जिब्रेलिन एक पादप हार्मोन है, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, इसकी खोज पूछा है अब यहाँ पे, तो ये थोड़ा हार्ड लेवल का क्वेश्चन बनता है क्योंकि ज़्यादातर जो क्वेश्चन बनते हैं वो इतना ही पूछा जाता है कि जिब्रेलिन कौन सा हार्मोन है, तो पादप हार्मोन है। तो अब इसकी खोज भी पूछ ली है तो कुरोसावा ने की थी इसकी खोज, कुरोसावा ने। देखो हमारे तरह चिंकी पिंकी नाम होते हैं वो आराम से याद हो जाते हैं, लेकिन यहाँ जो नाम है थोड़े हार्ड रहते हैं, तो दो तीन बार इनको उच्चारण करो इनका तब याद होंगे जाके, कुरोसावा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से गैसीय रूप में पाया जाने वाला पादप हार्मोन है। गैसीय रूप में पाया जाने वाला पौधप पादप हार्मोन, ठीक है, तो वो एथिलीन होता है आपका, एथिलीन ए ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूं का वैज्ञानिक नाम है। जब हम छोटे थे तो हम क्या ऐसे म्यूज़िक सा साउंड सा बना के इनको याद करते थे, ऐसे ही याद नहीं रहता था, तो हम ऐसे पूरा दिन लगे रहते थे, ऐसे आपस में एक दूसरे का नाम निकालते थे, ट्रिटिकम एस्टिवम, ट्रिटिकम एस्टिवम, तो इस तरह से हम इसको याद करते थे। तो जो गेहूं होता है उसका नाम ट्रिटिकम एस्टिवम होता है, तो अभी तक याद है मुझे ये, ऐसे हम याद करते थे। तो आप भी इस तरह से फ़नी फ़नी तरह से कोई भी ट्रिक बना के भी याद कर सकते हैं, ठीक है। आ, हाँ, एक क्वेश्चन और बनता है कि जो ये साइंटिफिक नेम होते हैं, जो वैज्ञानिक नामों की पद्धति होती है, ये किसने दी थी, कौन सा वैज्ञानिक था जिसने ये साइंटिफिक नेम की पद्धति दी, आप बताएं।
लीनियस। क्या नाम है दोस्तों? लीनियस। लीनियस नाम के वैज्ञानिक थे जिन्होंने ये पद्धति दी थी। यहाँ पे हो गया गेहूं का वैज्ञानिक नाम ट्रिटिकम एस्टिवम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जंपिंग जीन का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? जंपिंग जीन का सिद्धांत, तो क्या सिद्धांत रहा वो तो टॉपिक वाइज क्लास में ही बताऊंगी। अभी जल्दी जल्दी क्वेश्चन कवर कर लेते हैं, बड़ा सिद्धांत है। तो इसका नाम तो और भी हार्ड आ गया है दोस्तों। क्या नाम है ये? बारबरा मैकली मैकलिनटॉक ने। बारबरा बारबरा मैकलिनटॉक ने ये नाम है। दो दिन बार पढ़ो तब जाके याद होगा। तो पर आपको लिखना थोड़ी है वहाँ जाके, आपको ऑप्शंस देखने हैं, थोड़ा माइंड में क्लिक होना चाहिए, ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ से आप याद रख लेंगे, ठीक है। कैसे याद रखेंगे? देखो jumping gene, jumping gene barber होता है ना, बार्बर नाई, नाई के पास जाते हो तो वो उसको बच्चे कहते नहीं है कि हमारी एकदम जो है ऐसी हेयर स्टाइल कर दो एकदम जंपिंग जपाक सी लगी, तो उससे ऐसे याद रख लेना जंपिंग जीन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अनुप्रस्थ तरंगे किस माध्यम में उत्पन्न की जा सकती हैं? अनुप्रस्थ तरंगे, देखिए वैसे तो अनुप्रस्थ तरंगे जो हैं वो ठोसों में ही उत्पन्न होती है मुख्यतः, और वो द्रव की सतह पर भी उत्पन्न की जा सकती है, लेकिन द्रव के अंदर नहीं की जा सकती। तो यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं उस आधार पर हमें ठोस ही करना होगा, क्योंकि द्रव की सतह तो ऑप्शन में है नहीं और द्रव के अंदर वो उत्पन्न की नहीं जा सकती। तो यहाँ पर सिर्फ ठोस हम उत्तर लेंगे, सिर्फ ठोस, ठीक है। और बाकी अगर द्रव की सतह ऑप्शन में दिया हो तो दोनों लेंगे, ठोस में और द्रव की सतह पर। पर मेनली जो होता है वो द्रव ठोस के अंदर ही, ठोस के अंदर ही उत्पन्न की जा सकती है अनुप्रस्थ तरंगे। अब मैंने ये तरंगों वाले लेक्चर में पूरा बताया हुआ है, तरंगे कितने कितने प्रकार की होती है, उनको किस प्रकार से बांटा जा सकता है, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंग क्या होती है, क्या इनमें अंतर होता है, ध्वनि कौन सी तरंग होती है, डॉपलर प्रभाव, ये सब कुछ पढ़ाया हुआ है, बोर्ड पे पढ़ाया हुआ है। अच्छी क्लास थी, हाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में डलवा देंगे तो वो वहाँ जाके आप देख लेना। निम्न में से पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाले धातु तत्व कौन सा है? धातु तत्व बताना है जो कि पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। ये होगा एल्यूमिनियम। ऑप्शन के आधार पर, ऑप्शन के आधार पर कर रहे हैं एल्यूमिनियम। जो एल्यूमिनियम होता है वो ऑक्सीजन के बाद में सर्वाधिक पृथ्वी पर पाया जाने वाला तत्व है। सबसे पहला ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है साथियों, तो हम एल्यूमिनियम सही कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ एल्यूमिनियम का परमाणु क्रमांक बताओ। परमाणु क्रमांक कम से कम तीस तक तो परमाणु क्रमांक आपको याद होने ही चाहिए। तो एल्यूमिनियम का परमाणु क्रमांक तेरह होता है, इसको ए एल से डिनोट करते हैं, ए एल से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं।
फ़ोन की बैटरी डाउन होती जा रही है मेरी। न्यूक्लिक अम्ल की खोज किसने की? न्यूक्लिक अम्ल की, तो न्यूक्लिक एसिड की खोज फ्रेडरिक मिश्र ने की थी, फ्रेडरिक मिश्र ने। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी जल्दी करेंगे। निम्नांकित में से कौन एक वृक्ष है जो कभी सामाजिक वानिकी में लोकप्रिय था परंतु अब एक पारिस्थितिक आतंकवादी माना जाता है? तो यूकेलिप्टस ये पेड़ था, यूकेलिप्टस। टिनाइटस किस प्रदूषण के कारण होता है? इसको टिनिटस भी बोलते हैं, बट ये टिनाइटस इसका सही उच्चारण होता है। ये किस प्रदूषण के कारण होता है? तो ये शोर के कारण होता है, शोर के कारण। आ, ये जो टिनाइटस जो रोग है ये मेरे पिताजी को भी है। इसमें क्या होता है कि जो मनुष्य होता है उसके कान में लगातार एक साउंड चलती रहती है, लाइक वो साउंड हर इंसान के लिए अलग-अलग भी होती हैं, जो रोगी होते हैं उनके लिए। किसी में तो ऐसी आवाज़ चलती है लाइक कुछ ट्रैक्टर या कुछ व्हीकल चल रहा हो, कोई वाहन चल रहा हो। किसी में ऐसे होता है कि कुछ जैसे इंजन की सीटी होती है उस तरह से, या इस तरह की आवाज़ जो है उनको लगातार वो सुनती रहती है। चाहे वो कान बंद कर लें दोनों हाथों से तो भी ये आवाज़ उनको सुनेगी और ये आवाज़ चौबीस घंटे उनको सुनाई देगी। बहुत ही ख़राब बीमारी है, बहुत ख़राब। इससे चिड़चिड़ापन भी आता है और इंसान जो होता है एक तरह से मानसिक रूप से वो अपना संयम खुद पे खोने लगता है। इस तरह की बीमारी है। तभी कहते हैं कि जो हमारे पूरा बॉडी है वो एकदम परफेक्ट हंड्रेड परसेंट रूप से काम सही करे ना, तभी इंसान अपना जो मानसिक स्तर है दिमाग का वो सही रख पाता है। तो इसमें क्या होता है कि अगर हाँ हम तेज़ साउंड सुनते हैं, बहुत तेज़ म्यूज़िक में ज़्यादा रहते हैं या ज़्यादा शोर वाली जगह रहते हैं या कुछ ऐसी फैक्ट्रीज़ में वर्क करते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड होता हो मशीनों से या ज़्यादा म्यूज़िक सुनते हैं, तो इस तरह की जो चीज़ें हैं इनसे ये बीमारी हो सकती है। बहुत ही बुरी बीमारी है, मतलब मेरे पिताजी को ये है और इसका कोई इलाज नहीं है। सबसे बड़ी चीज़ तो ये दिक्कत है। कान में आप मशीन वशीन भी लगवा लो तो सुनाई दे सकता है आपको, किसी को कम सुनता हो तो, लेकिन इसका प्रॉपर कोई इलाज नहीं है इस बीमारी का। तो रेगुलर सोचो आपके कान में कोई वॉइस आ रही है, कोई भी वॉइस आ रही है, आप सो नहीं पा रहे, जब तक आप सोते हो आप मुश्किल से नींद लेते हो तब तक वो वॉइस सुनाई देती है। तो बहुत ही बुरी चीज़ है। बीमारी कोई भी हो सब ख़राब है, तो हिसाब से रहना चाहिए, शोर से दूर रहें, यही है मेरा कहना। तो ये यहाँ पे साइंस के क्वेश्चन कवर कर लिए।
तो एक बार जय हिंद बोल दे सभी, क्लास का समापन करते हैं। जय हिंद।